Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक पर्याय। Hello students, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की हिंदी व्याकरण की बुक नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की, जिसमें आज हम करने वाले हैं पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम के लिए। इन्हें हम समान अर्थ वाला शब्द भी कहते हैं, ठीक है। तो यदि आपके सिलेबस के अंदर समान अर्थ वाला शब्द भी लिखा हुआ है तो उसका अर्थ भी पर्यायवाची शब्द से ही होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट है अमृत। अमृत का पर्यायवाची जो है वो कौन-कौन है? सुधा, पीयूष, सोम, मधु, अमीय। अमृत के पर्यायवाची हैं सुधा, पीयूष, सोम, मधु, अमीय। नेक्स्ट देखिए अग्नि। अग्नि का पर्यायवाची है आग, अनल, पावक, ज्वाला और कृशानु। कौन-कौन सा है? देखिए इसमें आग जो है, ज्वाला जो है वो आपको याद ही रहता है, और पावक पौधन अक, ठीक है, इससे बना पावक। तो ये आपको याद करना है अनल, पावक और कृशानु, ठीक है। विशेष तौर पे कृशानु जो है वो किसका पर्यायवाची है? अग्नि का। तो बहुत अच्छे से इसको ध्यान रखिएगा। असुर, असुर का है दैत्य, दानव, दनुज, राक्षस और रजनीचर। तो सभी आपको पहले से ही याद रहते हैं, इसको ध्यान देना है आपको। रजनीचर, रजनीचर यानी कि रजनी यानी रात और चर यानी विचरण करने वाला। तो रात में जो विचरण करे वो कौन है? असुर, ठीक है। तो असुर का आपको पर्यायवाची रजनीचर जो है वो ध्यान देना है। उसके बाद है अरण्य। अरण्य यानी जंगल, वन, कानन, जंगल, विपिन, अटवी और दाव। तो यहाँ पर अरण्य, वन, कानन, जंगल, विपिन आपको याद ही रहते हैं। अटवी और दाव ये दो जो शब्द हैं ये आपको और ध्यान देने हैं। अरण्य का पर्यायवाची होता है अटवी और दाव, ठीक है, याद रखिएगा। अरण्य का पर्यायवाची अटवी और दाव आपको याद रखना है। असुर का रजनीचर, अग्नि का कृशानु, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट, जो आपको नहीं आते हैं केवल आप उनको याद रखिए, क्योंकि आप जो पहले से ही पढ़ते आए हैं तो वो तो आपके माइंड में पहले से ही रहते हैं। जो शब्द नए लग रहे हैं आपको उनको आप नोट करते जाइए। उसके बाद है अतिथि। अतिथि यानी जो मेहमान होता है, जो कि बिना तिथि के आता है।
अभ्यागत, आगंतुक, मेहमान और पाहुना। ठीक है, सभी याद रखना है आपको, अभ्यागत, आगंतुक और पाहुना। ठीक है, किसके पर्यायवाची हैं ये? मेहमान के, अतिथि के। अंधकार का देखिए तम, तिमिर, तमस, अंधेरा। तो देखिए तीनों में ही तम, तम और ये तम लगा हुआ है और अंधकार का होता है अंधेरा। तो इससे भी आप इसको याद रख पाएंगे कि अंधकार का तम, तिमिर, तमर, तमस और अंधेरा। तम, तिमिर, तमस और अंधेरा। नेक्स्ट है अश्व। अश्व यानी घोड़ा। घोड़ा का पर्यायवाची है घोटक, बाज, सैंधव, क्योंकि देखिए सिंधु से आए थे हमारे देश में घोड़े, तो इसलिए नाम पड़ा सैंधव, हय, तुरंग। घोटक, बाजी, सैंधव, हय, तुरंग किसके हैं? अश्व या घोड़ा के पर्यायवाची। आंख का है नयन, नेत्र, दृग, लोचन, चक्षु, अक्षी। ठीक है, तो आंख के पर्यायवाची नयन, नेत्र, चक्षु तो आपको याद ही रहते हैं, यहाँ याद रखना है दृग, दृग, लोचन और अक्षी किसके पर्यायवाची हैं? आंख के। आंख के पर्यायवाची दोबारा से देखिए, नयन, नेत्र, दृग, लोचन, चक्षु, अक्षी। नेक्स्ट है आकाश। आकाश का है नभ, व्योम, गगन, अंबर, अनंत, अंतरिक्ष, आसमान और शून्य। ठीक है, तो ये सभी आपको याद ही रहते हैं। आकाश का देखिए नभ होता है, व्योम होता है, गगन, अंबर, अनंत, जिसका कोई अंत नहीं, क्या है? अनंत, अंतरिक्ष, आसमान और वो शून्य, ये सभी आकाश के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट है इंद्र। देवराज, देवेंद्र, सुरेश, सुरपति, सुरेंद्र और वासव। ठीक है, याद रखना है आपको। देखिए देवराज, देवेंद्र, सुरेश, सुरपति, सुरेंद्र और वासव। तो इंद्र के जो पर्यायवाची हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है इंद्र के। तो देवों के जो राज हैं वो देवराज हैं, देवों में जो इंद्र हैं वो क्या हैं? देवेंद्र हैं। ठीक है, और सुर, सुर में जो ईश हैं वो कौन है? सुरेश हैं, यानी सुर यानी कि देवता, और सुर के पति, सुरपति कौन है? इंद्र ही है, सुरेंद्र हैं ये, और वासव हैं। इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा। इच्छा, इच्छा का है आकांक्षा, अभिलाषा, कामना, ईहा और लालसा। तो इच्छा के दो ही याद रखने वाले महत्वपूर्ण है, ईहा और लालसा। ठीक है, चार ऑप्शन में से इनमें से एक आ जाता है तो वहां हमें ध्यान नहीं रहता है, तो ध्यान रखना है इच्छा का ईहा और लालसा।
ये दोनों पर्यायवाची हैं। आकांक्षा, अभिलाषा, कामना आपको याद रहते हैं। ईश्वर देखिए, ईश्वर का है प्रभु, भगवान, परमेश्वर, ईश और जगदीश। तो ईश्वर के प्रभु, भगवान, परमेश्वर, ईश, यहाँ तक तो आपको याद ही है। ऐसा मैं सोचती हूँ कि आपको यहाँ तक तो याद ही होंगे क्योंकि अब तक आपने इनको पढ़ा होगा। लेकिन एक देखिए यहाँ जगदीश, अब जगदीश जो है वो आप इंद्र के साथ यदि आपके दे दिया जाए कि देवराज, देवेंद्र, सुरेश और जगदीश, इनमें से इंद्र का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो कंफ्यूज हो गए। तो इसीलिए याद रखना है ईश्वर का पर्यायवाची है जगदीश, ठीक है, जगत धन ईश जगदीश, ठीक है, जो कि जगत का ईश है, जगत के जो भगवान है वो कौन है? ईश्वर। उत्सव देखिए, समारोह, पर्व, जश्न, जलसा और त्योहार, तो ये तो आसान ही है। नेक्स्ट है उद्यान का है बाग, बगीचा, उपवन और वाटिका, तो इसको भी याद रखिएगा क्योंकि ये भी आसान है। उत्सव और उद्यान जो है वो आसान है। अब देखिए यहाँ पर कमल का बहुत इंपॉर्टेंट है, कमल का सरोज, उत्पल, कंज, पंकज, नीरज, अरविंद और अंबुज। तो यहाँ आपने देखो एक चीज ध्यान देनी है, सरोज में देखिए क्या है ज, यही कंज में क्या है ज, पंकज में देखिए अंत में है ज, नीरज में है ज, ठीक है, अंबुज में है ज। तो इस तरीके से आपको ये चार पांच जो है वो याद ही रहेंगे कमल के। क्यों? क्योंकि ज का अर्थ होता है जल, ठीक है, कमल, सरोज यानी कि जो कि जल में रहे, और पंकज जो जल में रहे, नीरज, नीर का, नीर का अर्थ ही होता है पानी, तो पानी के अंदर जन्म लेने वाला कौन? कमल। ऐसे ही अंबुज, ठीक है, तो ये सब पानी के पर्यायवाची हैं। कौन से? सर, पंक, नीर, अंबु, ये किसके हैं? पानी के पर्यायवाची हैं। तो इसी के आगे ज यदि लगा दिया जाए, यानी पानी में जन्म लेने वाला, अंबुज, नीर, नीरज, पंक, पंक में ज पंकज, कंज, सरोज, तो ये सब किसके बन गए? कमल के बन गए, ठीक है। इसी तरीके से बादल का होता है। बादल में क्या होता है? नीरज है तो उसके यहाँ पर जा हटाकर आ जाता है द, नीरद, ठीक है, द यानी देने वाला, तो जल जो देगा वो कौन है? बादल है। इसी तरीके से अंबुज में आता है अंबुद, यानी द आ जाएगा, ठीक है, जा के बदले यदि दा आ जाए तो क्या होगा? बादल के पर्यायवाची, ठीक है। और यदि जा आ जाए, नीर के यानी पानी के जो पर्यायवाचियों के पीछे यदि जा लगा हुआ आ जाए तो वो कमल के पर्यायवाची होंगे। तो इस तरीके से भी आप ट्रिक के द्वारा इन्हें याद कर सकते हैं। नेक्स्ट कामदेव का देखिए, मदन, मनोज, अनंग, रतिपति और पंचशर, ठीक है। कामदेव का है मदन, मनोज, अनंग, रतिपति और पंचसर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए किरण। किरण जो है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है पर्यायवाची। अंशु, मयूख, कर, मरीचि और रश्मि। इसी तरीके से अंशु माली यदि आ जाए तो वो किसका पर्यायवाची होगा? सूर्य का, ठीक है। जिसने किरणों की माला को ले रखा है तो वो कौन है? सूर्य। और यदि माला हटा दिया जाए और केवल अंशु आ जाए तो वो होगा किरण का पर्यायवाची। तो ऐसे कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर जो है वो ऑप्शन में दे देता है। तो इसी तरीके से आपको शब्द जो है उसको समझ लेना है जिससे कि आपको याद रहे। किरण का देखिए अंशु, मयूख, कर, मरीचि और रश्मि। नेक्स्ट है किनारा। किनारा का है तट, तीर, कूल और पर्यंत, ठीक है। तो कूल जो है उसका किसका है? किनारा का पर्यायवाची, ठीक है। तट किनारा आपको याद रहते हैं, तीर, कूल, पर्यंत, ये तीनों आपको याद रखने हैं, किनारा का पर्यायवाची है। कपड़ा का देखिए अंबर, चीर, वसन, वस्त्र और पट। उसके बाद है खल। खल का है धूर्त, दुष्ट, दुर्जन, नीच, कुटिल और अधम। खल यानी कि जो पीड़ा दे, परेशान करे, ठीक है। तो खल का है धूर्त, दुष्ट, दुर्जन, नीच, कुटिल और अधम। तो ये तो सभी आपको याद ही रहते हैं, नेगेटिव सेंस में है ये सारे के सारे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पर्यायवाची। नेक्स्ट है खुशबू का सुरभि, सौरभ, सुगंध और सुबास, ठीक है। सु का अर्थ ही होता है अच्छा, सु का अर्थ होता है अच्छा। तो देखिए इन सभी में सु जो उपसर्ग है वो लगा हुआ है, तो इससे भी आप पहचान सकते हैं और याद भी रख सकते हैं। खुशबू का है सुरभि, सौरभ, सुगंध और सुबास। नेक्स्ट देखिए गंगा। गंगा का, गंगा का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सुरसरी, देव नदी, त्रिपदका, जाह्नवी, भागीरथी, देवापगा, मंदाकिनी और मोक्षदायिनी, ठीक है। तो गंगा के जो पर्यायवाची हैं वो बहुत ज्यादा अच्छे भी हैं और देखने में देखिए मुझे भी इनके नाम जो है वो बहुत पसंद हैं गंगा के। तो आप इस तरीके से भी याद रखिएगा कि हमने गंगा के नाम जो है वो बहुत सुंदर देखे थे। तो इस तरीके से आपके ऑप्शन में यदि आ जाए तो वहां आप इनको सही कर पाएंगे। सुरसरी, देवनदी, त्रिपदगा, जाह्नवी, भागीरथी, देवापगा, मंदाकिनी और मोक्षदायिनी।
नेक्स्ट है गणेश। गणेश के हैं एक दंत, गजानन, गजवदन, लंबोदर और विनायक। पर्यायवाची शब्द जो है वो इसलिए भी याद रखने होते हैं क्योंकि जब आप समास करते हैं और समास के अंदर जब आप बहुव्रीहि समास को पढ़ते हैं तो वहां आपको यदि पर्यायवाची याद है तो एक झटके से आप याद कर पाएंगे कि हाँ मैंने यहाँ पर इनके पर्यायवाची पढ़े थे, तो ये तो बहुव्रीहि समास है, ठीक है। जैसे कि लंबोदर आ जाता है तो लंबोदर जो है वो बहिर्विही बहुव्रीहि समास है क्योंकि वो केवल एक पर्टिकुलर किसके लिए, गणेश जी के लिए यूज किया जाता है ये शब्द, ठीक है। इसी तरीके से गजानन, एकदंत, गजवदन, ठीक है, विनायक, तो ये सभी गणेश जी के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट है गाय। गौ, गौ, गया, गैया, सुरभि, पयस्वनी और धेनु किसके हैं? गाय के पर्यायवाची। गौ गौ, गया, सुरभि, पयस्वनी और धेनु। नेक्स्ट है ग्रह, सॉरी नेक्स्ट है गृह। मकान, आलय, भवन, आवास, सदन और धाम। तो ये तो बहुत ही आसान है गृह का। नेक्स्ट है चंद्रमा का। अब देखिए चंद्रमा का और जो आपने अभी किया था किरण का, इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, तो इनको याद रखना है। चंद्रमा का है राशि, चंद्र, राकेश, शशांक, मयंक, रजनीश, सुधांशु। दोबारा से देखिए, राशि, चंद्र, राकेश, शशांक, मयंक, रजनीश और सुधांशु। नेक्स्ट है जल का नीर, वार, अंबु, सलिल, पय, उदक और तोय, ठीक है। तो नीर, नीर के आगे जा लगा दिया तो क्या बन गया? कमल का पर्यायवाची। वारी के आगे जा लगा दिया वारिज, कमल का पर्यायवाची। अंबु के आगे जा लगा दिया अंबुज, कमल का पर्यायवाची, ठीक है। पयज, पय के आगे जा लगा दिया तो ये भी हो जाएगा कमल का पर्यायवाची। और इन्हीं ज के बदले यदि दा लगा दिया जाए, नीरद, वारिद, अंबुद, पयद, ये तो सब बादल के पर्यायवाची बन जाएंगे, ठीक है। तो जल को आपको याद रखना है, तो इसी तरीके से जल का याद रखने से आपको बादल के और कमल के पर्यायवाची याद हो जाएंगे। नेक्स्ट है जहर, गरल, विष और हलाहल। जहर, गरल, विष, हलाहल। तलवार का देखिए असि, खड़ग, कृपाण और चंद्रहास।
तलवार का क्या है? अस्सी, खड़ग, कृपाण। खड़ग और कृपाण आपको याद रहते हैं, तलवार के हैं। अस्सी और चंद्रहास, इनको आपको याद रखना है, तलवार के हैं अस्सी, खड़ग, कृपाण, चंद्रहास। नेक्स्ट है तालाब। तालाब का देखिए सर, सरोवर, तड़ाग, पुष्कर, जलाशय और ताल। ठीक है, तालाब का क्या है? सर, सरोवर, तड़ाग, पुष्कर, जलाशय और ताल। नेक्स्ट है दिन। दिन के पर्यायवाची हैं दिवस, वार और वासर। दिन, दिवस, वार और वासर। देवता के देखिए सुर, देव, अमर और निर्जर। सुर, देव, अमर और निर्जर किसके हैं? देवता के पर्यायवाची। नेक्स्ट है नदी के पर्यायवाची हैं सरिता, तटनी, आपगा, तरंगिनी, निम्नगा और निर्झरणी। अब इस शब्द को आपको यहाँ देखना है शब्द शुद्धि के लिए। निर्झरणी, देखिए यहाँ पर रा जो है आधा रा वो झ के ऊपर है, ठीक है, और उसके बाद रा से पहले है छोटी की मात्रा, निर्झरणी। नदी, सरिता, तटनी, आपगा, तरंगिनी, निम्न निम्नगा और निर्झरिणी। नेक्स्ट है नाव। नाव का है नौका, जलयान, तरणी और पोत। ठीक है, नौका, जलयान, तरणी और पोत किसके हैं? नाव के पर्यायवाची। नेक्स्ट देखिए पवन। अनिल, वात, वायु, समीर, हवा और बयार, ये सभी पवन के पर्यायवाची हैं। एक ही याद रखना है आपको पवन का, वो कौन सा? अनिल। ठीक है, अनिल याद रखिएगा आप। बाकी वात, वायु, समीर, हवा, बयार, ये तो सब हम नॉर्मली यूज करते ही हैं इन शब्दों का। तो पवन का अनिल जो है वो याद रखना है। पर्वत का देखिए नग, ठीक है, पर्वत का कौन सा है? नग। गिरी, महीधर, शैल, अचल और पहाड़ किसके हैं? पर्वत के पर्यायवाची किसके हैं? पर्वत के। नग, गिरी, महीधर, शैल, अचल और पहाड़। जो चल नहीं सकता वो क्या है? पर्वत है। ठीक है, नेक्स्ट है पत्थर। अब पत्थर का देखिए पाहन, प्रस्तर, पाषाण और शिला। अब पत्थर के पर्यायवाची देखिए, यदि पाहन, प्रस्तर, पाषाण और अचल दे दिया जाए और पूछा जाए इसमें से पत्थर का कौन सा पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, तो ध्यान देना है अचल जो है वो पर्वत का पर्यायवाची है, पत्थर का नहीं। पत्थर के हैं पाहन, प्रस्तर, पाषाण और शिला। पत्थर के कौन से हैं? पाहन, प्रस्तर, पाषाण और शिला। नेक्स्ट है पुष्प। पुष्प के हैं फूल, सुमन, प्रसून और कुसुम। ठीक है, तो ये तो हम छोटे से ही पढ़ते आ रहे हैं। पुष्प के फूल, सुमन, प्रसून और कुसुम।
नेक्स्ट देखिए पुत्र, पुत्र का है तनय, तनुज, और इसी में यदि आ लगा दिया जाए तनुजा, तनया, आत्मजा, सुता, ठीक है, तो ये किसके हो जाएँगे? पुत्री के पर्यायवाची हो जाएँगे, ठीक है। तनय, तनुज, आत्मज, सुत, नंदन और लाल किसके हैं? पुत्र के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट देखिए पुत्री के, तनय में आ लगा तनया, तनुज में आ लगा तनुजा, ठीक है, बेटा में ई लगा बेटी, और सुत में आ लगा तो सुता। तो ये ये तो आपको बहुत आसान से याद भी हो गए होंगे। पुत्र का है तनय, तनुज, आत्मज, सुत, नंदन और लाल। पुत्री का है तनया, तनुजा, बेटी और सुता। अब देखिए भौरा, भौरा के यानी मधुप, मधुप के पर्यायवाची। तो देखिए भौरा का क्या है? मधुप, भ्रमर, अली और मधुकर, ठीक है, मधुकर, ठीक है, मधु नहीं मधुकर, मधुप, भौरा, भ्रमर, अली और मधुकर। मछली का है मीन, मत्स्य, मकर और शपरी। मछली के पर्यायवाची हैं मीन, मत्स्य, मकर और शपरी, शफरी। नेक्स्ट है माता, माता का क्या है? माँ, जननी, प्रसूता और धात्री। अब देखिए यहाँ पर ध्यान देना है, माता का पर्यायवाची होता है धात्री, ठीक है। अब यहाँ पर स्त्री के पर्यायवाची से इनको ऑप्शन में दे दिया जाएगा और वहाँ पर गलती हो सकती है, तो ध्यान देना है कि माता का है माँ, जननी, प्रसूता और धात्री। नेक्स्ट है मित्र का सखा, साथी, सहचर और मीत। तो मित्र के तो आपको याद ही रहते हैं, सखा, साथी, सहचर और मीत। तो जो जो डिफिकल्ट हैं केवल आपको उनको ही याद रखना है। नेक्स्ट है मित्र के बाद देखिए मेघ यानी कि बादल का। तो यह अब आपको ये समझ में आया होगा बादल का। जलद, देखिए जल के आगे दा लग गया, घन, नीर के आगे दा लग गया, नीरद, वारी के आगे दा लग गया, वारिद, ठीक है, बादल तो है ही, और पयोद ये भी दा लग गया, ठीक है, और पयोधर जिसने पानी को धारण कर रखा है, तो ये किसके हो गए? बादल के पर्यायवाची हो गए। नेक्स्ट है रावण, दसानन जिसके दस आनन है, ठीक है, लंकेश जो लंका का ईश है, लंका के पति हैं, और दसकंद। रावण के पर्यायवाची हैं दसानन, लंकेश, लंकापति और दसकंद। राजा देखिए, राजा के हैं नृप, भूप, महीप, नरेश और नृपति। नृप, भूप, महीप, नरेश और नृपति। नेक्स्ट है रात। रात का है रात्रि, रजनी, रैन, यामा, निशा, वामा और यामिनी, ठीक है। तो यहाँ पर निशाचर दे दिया जाएगा तो गलती हो सकती है, ध्यान देना है कि रजनी चर, निशाचर ये किसके, जो दैत्य हैं, दानव जो हैं, उनके पर्यायवाची थे, क्योंकि वो रात में विचरण करते हैं। तो रात के हैं रात्रि, रजनी, रैन, यामा, निशा, वामा और यामिनी। नेक्स्ट है बानर। वानर के हैं बंदर, कपि, मरकट, शाखा मृग और हरि। अब देखिए यहाँ पर शाखा मृग का अर्थ क्या होता है। शाखा यानी कि जो डाली हाँ होती है, डाली पेड़ की वो, और मृग का अर्थ हिरण या हरिण से नहीं है, हिरण शब्द नहीं होता है, हरिण शब्द होता है, ठीक है। मृग का अर्थ होता है जंगल और ग का अर्थ होता है गमन करने वाला, ठीक है। तो जंगल में गमन करने वाला वो जानवर जो शाखा पर मिले, कौन होता है? वानर, ठीक है। तो इस शब्द से आपको पता चला होगा कि वानर जो है वह शाखा मृग भी कहते हैं। वानर के पर्यायवाची बंदर, कपि, मरकट, शाखा मृग और हरि। शत्रु का देखिए रिपु, बैरी, दुश्मन और विपक्षी, ठीक है। शत्रु का रिपु जो है वो आपको ध्यान देना है, बैरी, दुश्मन और विपक्षी जो है वो याद ही रहते हैं। तो शत्रु का क्या है? रिपु। शरीर का देखिए देह, तन और काया, ये तो बहुत आसान है। सरस्वती का देखिए वाणी, वागीश्वरी, वीणा धारिणी, शारदा और वीणा वादिनी। तो सरस्वती के वाणी और वीणा धारिणी और वीणा वादिनी ये तो उनके साथ ही देखे जाते हैं सरस्वती माता के, ठीक है। तो शारदा जो है वो यहाँ पर और वागीश्वरी, ये आपको याद रखना है। सरस्वती के वागीश्वरी और शारदा, सरस्वती के वाणी, वागीश्वरी, वाणीधारी धारिणी, शारदा और वीणा वादिनी। नेक्स्ट है स्वर्ण। स्वर्ण यानी सोना। कनक, कुंदन, हेम, सुवर्ण, कंचन, सोना और हिरण्य, ठीक है। हिरण नहीं, क्या है? हिरण्य। स्वर्ण, कनक, कुंदन, हेम, सुवर्ण, कंचन, सोना और हिरण्य किसके हैं? स्वर्ण के पर्यायवाची। नेक्स्ट है सागर। अब सागर का भी देखिए उसी तरीके से जल की तरह ही आपको जो जल को धारण करे, ठीक है। जलधि, उदधि, पयोधि, समुद्र, नदीश और वारिधि।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दोबारा से मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो बादल का हमने क्या देखा था, जलद देने वाला। अब हम क्या देख रहे हैं, सागर का धारण करने वाला, जिसने जल को धारण कर रखा है। तो यहाँ पर भी जल के पर्यायवाची जिसे याद है वो सागर के भी कर लेगा। तो यहाँ पर धी, उदधि, पयोधि, ठीक है, वारिधि और समुद्र और सागर तो है, ये आपने याद किए। इसके अलावा एक देखिए नदीश, नदियों का जो ईश है, नदियों का जो स्वामी है वो कौन है, सागर है, सबसे विशाल होता है। ठीक है, तो सागर के पर्यायवाची जो है वो भी आपको याद हुए होंगे, जलधि, उदधि, पयोधि, समुद्र, नदीश और वारिधि। नेक्स्ट है सिंह। सिंह का देखिए मृगराज। अब देखिए मृगराज का मैंने अभी आपको मृग का अर्थ समझाया था कि मृग का अर्थ हरिण से नहीं होता, हिरण से नहीं होता, किससे होता है, मृ यानी जंगल से होता है, गा यानी गमन करने वाला और राज यानी राजा। तो जो जंगल में गमन करे उन जानवरों का राजा कौन है, शेर। ठीक है, सिंह। केसरी वन, वन का राजा वनराज, शेर और हरि किसके हैं, सिंह के पर्यायवाची। तो सिंह का पर्यायवाची आपको याद रखना है केसरी और हरि, इन दोनों को याद रखना है। ठीक है, मृगराज, वनराज ये आपको याद ही रहेंगे। सूर्य का देखिए रवि, भानु, दिनकर, सविता और दिवाकर। रवि, भानु, दिनकर, सविता और दिवाकर। नेक्स्ट है हनुमान, कपीश, अंजनी पुत्र, पवन सूत्र, महावीर, मारुत, बजरंग बली। किसके हैं, हनुमान के। कपीस, अंजनी पुत्र, पवन सुत, महावीर, मारुत और बजरंग बली। नेक्स्ट है हस्त यानी हाथ। हाथ के पर्यायवाची हैं हस्त, कर, बाहु, भुजा और पाणी। ठीक है, तो हाथ का याद रखना है पाणी, बाकी आप याद ही रखेंगे हाथ, कर, बाहु और भुजा। इसके अलावा पाणी जो है वो हस्त का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है हाथी, गज, कुंजर, हस्ती, मतंग और गयंद। हाथी के हैं गज, कुंजर, हस्ती, मतंग और गयंद। नेक्स्ट है हिमालय, पर्वतराज है, नगराज है। अब नग देखिए हमने किसका पढ़ा था, पहाड़ का। तो पहाड़ का जो राजा है वो क्या है, हिमालय है। हिमगिरी जो बिल्कुल हिम से, बर्फ से है ढका हुआ, वो क्या है, हिमालय है। ठीक है, और पर्वतों का राजा है, तो हिमालय का है पर्वतराज, नगराज और हिमगिरी। तो इस तरीके से हमने आज पर्यायवाची किए हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.